रेजिस्टेंस सुना है? बोलिंजर बैंड का सपोर्ट रेजिस्टेंस, कि बोलिंजर बैंड कहाँ पे सपोर्ट लेगा?
सर अपर लाइन और लोअर लाइन जो होती है।
हाँ, बोलिंजर बैंड कहाँ पे सपोर्ट लेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस लेगा?
तो सर तो अपर लाइन पे रेजिस्टेंस लेगा सर, लोअर लाइन पे सपोर्ट लेगा।
अरे महाराज, बोलिंजर बैंड का भी अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस होता है। आप किसी से भी जाके पूछ लो, कोई नहीं आपको बताएगा। अब बोलिंजर बैंड का सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे देखते हैं कि वास्तव में बोलिंजर बैंड हमारा क्या कर रहा है। एक तो होता है सर आपका मार्केट का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, ठीक है। जैसे ये मार्केट चल रहा है, आप देख रहे हो यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, एक तो ये देख रहे हो आप। एक होता है बोलिंजर बैंड का सपोर्ट रेजिस्टेंस। देखिए 200 की मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, देख रहे हो आप, देखते आओ सर, एकदम नई नई चीजें, एकदम नई चीजें। पाइवट पॉइंट के पास सपोर्ट लिया, देख रहे हो आप। ये भी आपको बताता है सर कि प्राइस कहां से भाग सकता है या कहां से गिर सकता है। ए वी वैप के पास सपोर्ट लिया, देखो आप सेंटर में लाते हैं, देखिए ए वी वैप के पास सपोर्ट लिया, आप देखो साहब, पाइवट पॉइंट के पास सपोर्ट लिया। तो बोलिंजर बैंड से आपको मार्केट की चाल समझ में आती है। आप जब भी बोलिंजर बैंड को देखोगे तो आप हमेशा इसको श्रिंक करके देखोगे, तब आपको मार्केट की चाल समझ में आएगी। बोलिंजर बैंड के चार्ट को ज़्यादा फैला कर देखिएगा, जूम आउट करके देखिएगा तो मार्केट की चाल नहीं समझ में आएगी आपको। हमेशा श्रिंक करके देखिए तो आपको मार्केट की चाल समझ में आएगी। हमेशा जैसे ही छोटा कर देंगे तुरंत, अब देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा पाइपलाइन वाला काम कर रहा है, ये आप यहाँ पे देखो, ये यहाँ पर ये थोड़ा सा पाइपलाइन वाला ये काम कर रहा है, ये वाला, ये वाला पार्ट, ये पाइपलाइन का काम कर रहा है, है ना। तो <clears throat> मेरे मित्र, बोलिंजर बैंड को देखने का सबसे पहला जुगाड़ तो यही है, सबसे पहली टर्म एंड कंडीशन यही कि हमेशा आप चार्ट को श्रिंक करके देखो तो आपको मार्केट में फटाफट सपोर्ट रेजिस्टेंस पहली बात वो पता लग जाएगा। और दूसरी बात कि मार्केट का रुख किस तरफ है। अभी आप देखोगे तीस मिनट के चार्ट पे nifty को, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, तो अभी बोलिंजर बैंड क्या बता रहा है मनीष जी? बोलिंजर बैंड अभी यही बता रहा है मार्केट अप साइड है, क्योंकि ये वाला जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो मेरे मित्र, ये वाला स्ट्रक्चर है ना साहब, ये वाला स्ट्रक्चर आपको बता रहा है कि भैया मैं अप साइड पे हूं, लेकिन सपोर्ट भी मार्केट का यही है।
सर अपसाइड दिखा रहा है।
ये रहा सपोर्ट, ये वाला पॉइंट सपोर्ट है, है ना। तो बोलिंजर बैंड को समझने के लिए हमेशा आप सर श्रिंक करके देखो, बोलिंजर बैंड को छोटा करके देखो, तीस मिनट के चार्ट पे देखो। अब आप इसी को ले आओ एक घंटे के चार्ट पे, देखिए आप इसी को ले जाओ सर एक घंटे के चार्ट पे, एक घंटे के चार्ट पे और सिंपल आपको बता देगा। अब देखो सर, देखो ए यहां से पकड़ो इसको, देख रहे हो साहब क्या दिखा रहा है ये?
अपसाइड।
अपसाइड दिखा रहा है ना। अभी भी अभी भी कोई शंका तो हम मैं उसका समाधान करूं।
जी सर। सर इसमें जैसे कि आप जैसे वो देखते हैं ना कि ये फैल रहा है या ऊपर से मुड़ गया है, तो वो चीजें क्या होती हैं?
हम्म मतलब
सर इंट्राडे में कितने टाइम फ्रेम पे काम करता है ये?
इंट्राडे में आप इस पे काम करो पंद्रह से तीस मिनट पे।
जी।
पन
एक सर आप एक बार बॉलिंजर बैंड के कोने बता रहे थे कि कोने भी होते हैं इसमें, उसको भी देखा जाता है।
अभी बोलिंजर बैंड की कॉर्नरिंग मत देखिए, अभी आप लोग को उसमें बहुत एक्सपर्टीज लेनी पड़ेगी कॉर्नरिंग देखने के लिए। कॉर्नरिंग में देखिए, जैसे ये ये देखिए, ये कॉर्नर बन रहा है, आप देख रहे हो ना, ये वाला कॉर्नर बन रहा है, फिर ये वाला कॉर्नर बन रहा है, फिर ये वाला कॉर्नर बन रहा है। जब आप इस चार्ट को फैलाओगे, जूम आउट करोगे, तब आपको पता चलेगा। अभी उसको छोड़ दीजिए। कहने का मतलब मैं आपको ऐसी ऐसी भी चीज़ें बताता रहता हूं कि जिससे आप लोगों को पता चले कि हाँ ये भी चीज़ें मार्केट में होती हैं, है ना। ये सब भी चीज़ें मार्केट में होती, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सामने होती हैं, आंख के बाद नज़र नहीं आती, बट आपको बता दिया है तो फिर आप उसको देखना शुरू कर देते हो, ठीक है।
बहुत सारी मार्केट में ऐसी चीज़ें हैं कि जो आपको पता है, लेकिन फिर भी आप नहीं उस पर कभी ध्यान देते। लेकिन जब आपको एक बार बता दिया जाए कि भैया आप लोग इस पर भी ध्यान दीजिएगा, तो फिर आप उसको देखना शुरू कर देते हो। फिर जैसे जैसे आप देखना शुरू कर देते हो आपकी उसमें मास्टरी आ जाती है, मास्टरी आना शुरू हो जाती है और आप उसको अपनी ट्रेडिंग रूटीन में आप शामिल कर लेते हो धीरे धीरे। अब जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि मेरे चार्ट में बहुत सारी लाइनें होती हैं, बहुत सारी मूविंग एवरेज होती हैं, सब लोग कहते हैं ऐसा मेरे से। मैंने उस पर अपनी मास्टरी ले ली है, मैंने अपनी आदत उसी हिसाब से बना ली है, क्योंकि बिना देखे मैं प्राइस को मैं पकड़ ही नहीं पाऊंगा। प्राइस को पकड़ नहीं पाऊंगा इसका मतलब क्या कि प्राइस अपने आप को एवरेज कहाँ कर रहा है वो मैं नहीं पकड़ पाऊंगा, क्योंकि ट्रेंड लाइन को मैं इतना सक्सेसफुल नहीं मानता जितना मैं मूविंग एवरेजेस को मैं सक्सेसफुल मानता हूं। मेरे को मूविंग एवरेज पे ज़्यादा फेथ होता है in in respect of trend line.
तो बीबी ट्रैप हो Ji sir.
Moving average पे मैं एक ट्रेड कई दिन तक लेके बैठ सकता हूँ, मूविंग एवरेज पे मैं बेट लगा सकता हूँ, क्योंकि मैं तेरह साल से बारह साल से मैं वही कर रहा हूँ। लेकिन <clears throat> अब ये कहो कि ट्रेंड लाइन में खींच के कुछ मैं वो कर लूँ तो मेरे से नहीं हो पाता है ट्रेंड लाइन, क्योंकि ट्रेंड लाइन तो तब बनती है ना जब दो तीन ट्रेंड कंफर्म होते हैं। अब जैसे देखिए आप यहाँ पे देखो, अब ये डबल टॉप बन गया, बन गया ना यहाँ पे, अब यहाँ पे ट्रेंड लाइन लगेगी, लेकिन मार्केट तो मेरे मित्र पहले से ही अप है, देख रहे हो आप। क्या आप इसके ऊपर ट्रेड लोगे? इसके ऊपर ट्रेड लोगे तब तो आपका ट्रेड निकल गया ना गुरुजी, बताओ, बोलो सर, इसके ऊपर ट्रेड लोगे तब तो आपका ट्रेड निकल जाएगा।
जी सर।
तो इसीलिए मैं थोड़ा सा सर ट्रेंड लाइन पे कम रिलाई करके चलता हूं। ट्रेंड लाइन में मेरे को उतना नहीं समझ में आता। अब यहाँ पे देखो, आप यहाँ पे,
तो सर बीबी ट्रैप देखना होता है कि नहीं देखना होता?
हाँ जी, बीबी ट्रैप मैंने आपको बता रखा है, पंद्रह मिनट पे बनता है, पंद्रह मिनट और तीस मिनट के चार्ट पे आपको बीबी ट्रैप देखना है।
सर बीबी ट्रैप करके जो होता है एक,
पंद्रह मिनट
जैसे जैसे पोजिशनल बन जाता है कई बार, मतलब वीकली पे बन रहा है या डेली पे बन रहा है, तो उसको रिलायबल माने या ना माने सर?
देखिए, अभी अभी मैंने आप लोग को बताया था इंडिगो में भी बीबी ट्रैप बना था, आप लोग देखे हो?
हाँ सर, अभी टीवीएस में भी बन रहा था वीकली पे।
हाँ, टीवीएस में वीकली पे बना हुआ है बीबी ट्रैप, देखा ही आप लोगों ने। तो वो सर वो अंदर आएगा, फिर वो ट्रेड अपना कंटिन्यू करेगा, वो अंदर आएगा पहले, है ना।
जी सर।
पहले वो मेरे मित्र वो आएगा अंदर।
सर उसमें अप्रोच क्या फिर मतलब बीबी सर बीबी ट्रैप में अप्रोच नेगेटिव कर देनी चाहिए कि मतलब स्टॉक अब गिरेगा?
हाँ, बीबी ट्रैप में अप्रोच निगेटिव नहीं होती। बीबी ट्रैप मतलब अगर कोई कैंडल बीबी ट्रैप के बाहर बनी है तो पहले या तो देखिए बीबी या तो बोलिंजर बैंड उसके पास पहुंचेगा, जो मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूं, या तो प्राइस एवरेज के पास जाएगा या एवरेज प्राइस के पास आएगा। ये जो बोलिंजर बैंड की तीन लाइनें हैं, ऊपर वाली, मीडियन और नीचे वाली, बीच वाली लाइन तो ग्रेविटी है। ये जो तीन लाइनें हैं ये टोटल की टोटल तीनों मूविंग एवरेज हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन पे काम करती हैं ये तीनों, ये तीनों स्टैंडर्ड डेविएशन पे काम करती हैं। तो बीबी ट्रैप कभी भी बनेगा तो कैंडल अंदर आएगी ही आएगी। आप देखो, मैं आपको इंडिगो के इंडिगो के मैं उसमें दिखा देता हूं। देखो आप एकदम I N D I G O, IndiGo का एक घंटे का आप चार्ट ले लो साहब।
तो इसमें डिसीजन कैसे लिया जाता है फिर?
क्या डिसीजन लेना है सर, आप लोगों को हजार बार बता के रखा है, रुको। क्या डिसीजन लोगे सर, क्या गुंडा बनोगे। देखो पहली कैंडल बीबी ट्रैप के बाहर बनी,
जी सर।
पहली कैंडल बीबी ट्रैप के बाहर बनी। अब देखिए ये अंदर आया, अंदर आया ना, सौ में से अस्सी बार बोलिंजर बैंड पे यही होगा।
जी सर।
बीबी ट्रैप में पहली कैंडल ये देखिए बड़े बड़ा टाइम फ्रेम है एक घंटे का, पंद्रह मिनट के भी टाइम फ्रेम पे ही होता है, तीस मिनट के भी टाइम, क्योंकि हम लोग इसमें पोजिशनल ट्रेड में थे, हम लोगों ने इसमें पूरा वेट किया। अब देखिए अंदर आया, यहां तक आया, यहां तक आया, अपने आप को एवरेज किया। कितने दिन एवरेज किया सर ये? आज जाके ये भगा है, क्योंकि मुझे पता था ये इस लाइन के नीचे नहीं आ सकते। जो बोलिंजर बैंड की लोअर लाइन है ना, इसके नीचे आने के लिए भाई हल्ला मत कीजिए भाई।
सर स्क्रीन बंद हो गई आपकी।
ऐ
स्क्रीन बंद हो गई है।
ए महाराज, कहाँ बंद हो गई साहब स्क्रीन?
सर मुझे तो दिखाई दे रही है।
चल रही है सर।
नहीं, स्क्रीन तो स्क्रीन तो शेयर है सर, स्क्रीन शेयर है सर। अब देखिए <clears throat> यहां पर आया, देखिए आते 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 ये आज जाके इसने तीन दिन बाद जाके आज इसने मूवमेंट दिया है। अब तीन दिन बाद इसने मूवमेंट क्यों दिया है? तीन दिन बाद इसने मूवमेंट इसलिए दिया है मेरे मित्र। अब आप आ जाओ एक दिन के टाइम फ्रेम पे।
अब देखो आप, एक दिन के टाइम फ्रेम पे ये देखिए कैंडल बाहर बनी थी, बीबी ट्रैप बना, बना ना।
जी सर।
अब इसमें दो कंडीशन लगेंगी, या तो प्राइस एवरेज के पास जाएगा या एवरेज प्राइस के पास आएगा।
जी सर।
पहले दिन कुछ नहीं दिया, दूसरे दिन कुछ नहीं दिया, तीसरे दिन कुछ, अब बोलिंजर बैंड ने इसको अपने अंदर लिया, ठीक है जी।
जी सर।
अब जब बोलिंजर बैंड के अंदर आया तब याद चला है। दो दिन से हम लोग ग्रुप में यही डिस्कस कर रहे थे कि ये इंडिगो चलेगा कब, आज ये चला है अपना झूम के। तो कहने का मतलब मेरे मित्र, या तो ये बोलिंजर बैंड के अंदर आएगा <laughs> या तो ये बोलिंजर बैंड के अंदर आएगा, बोलिंजर बैंड इसके अंदर जाएगा। दो में से एक काम होगा। मैक्सिमम चीजों में यही होता है कि मार्केट थोड़ा सा रिट्रेसमेंट या मार्केट थोड़ा सा वहां पे हॉल्ट ले लेता है। देखिए यहाँ पे दो दिन की कैंडल हॉल्ट ली है, आप देख रहे हो यहाँ पे दो दिन की कैंडल देखिए हॉल्ट ली है ना यहाँ पे,
जी सर।
तो ये होगा ही होगा। ये है बीबी ट्रैप का पूरा सिस्टम। एक बार बीबी ट्रैप पर कोई कैंडल चढ़ना शुरू कर दी, फिर वो चढ़ती रहेगी, जब तक बीबी ट्रैप को नहीं छोड़ेगी तब तक वो ऐसे ही चलती रहेगी। इसका मतलब ये देखिए, मैंने आप लोगों को बोला भी था, ये इसका रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस पे सस्टेन भी किया है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन सस्टेन किया है मेरे मित्र ये इस रेजिस्टेंस पे अपने, समझ रहे हैं आप लोग?
जी सर।
हाँ, तो ये सब बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन ये आपको अब जैसे मैंने बोला, महेंद्र जी से ही बोला था, लोकेश जी और भी बहुत सारे लोग थे उनसे ही बोला था कि अगर इसके नीचे क्लोजर दे देता है, इस, इस, अ, पाइवट पॉइंट के नीचे क्लोजर दे देता है, तब हम लोग इस ट्रेड से निकलेंगे। आज ये ट्रेड फायदे में आ गया, तो कहने का मतलब प्रॉफिट में आ गया। तो कहने का मतलब ये है आपको थोड़ा सा मेटलर्जी ना और थोड़ा सा बिहेवियर समझना पड़ेगा हर इंडिकेटर का। ऐसा कोई भी इंडिकेटर नहीं है जो गड़बड़ है, कोई भी इंडिकेटर नहीं है जो गड़बड़ है। आपका देखने का नजरिया क्या है और आपको एनालिसिस, अपनी एनालिसिस पे फेथ कितना है, वो चीजें ज्यादा मायने रखती हैं सर। समझ रहे हैं आप बात को?
जी सर।
अब देखिए मैं आपको nifty पर ले चलता हूं, रुकिए। nifty का 30 मिनट का चार्ट पकड़ो आप, इसमें सब कुछ नॉर्मल लगा हुआ है, इसमें ऐसा कोई, आ, कोई, आ, हैवी इंडिकेटर नहीं लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ है और हमारी ब्लैक लाइन भी नहीं लगी हुई है, ठीक है। अब देखिए सिंपल चीजों से पैसा कैसे बनता है। देखिए आपको हर चीज के बिहेवियर को समझना पड़ेगा।
पचास की मूविंग एवरेज तो सब लोग लगाते हैं, आप देख रहे हो इसको, देख रहे हो ना सर, ये पचास की है, ब्लू वाली अभी नीचे, वो दो सौ की हो तो अभी बहुत नीचे है। कोई भी चीज अगर नीचे आई और पचास के ऊपर सस्टेन हो गई तो आँख बंद करके ट्रेड लेने को बोलती। ये पांच की है, ये दस की है, ये बीस की है, ये पचास की है, बस चार की बात कर रहा हूं, पांचवे की किसी की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि तीस मिनट के चार्ट पर यही चारों दिखाई दे रही हैं। ठीक है, देखिए आपने यहाँ पे ट्रेड ले लिया, छोड़ दिया, जहां पे जाना यहाँ पर आप आके बुक कर सकते हो। मान लीजिए इसके ऊपर भी निकल गया तो फिर आप यहाँ से अपना, मान लीजिए एक कैंडल ऊपर निकली, पंद्रह मिनट की क्लोजर दे दी, पंद्रह मिनट की क्लोजर दे दी, इसके नीचे का स्टॉप लॉस लेके छोटा सा आप यहाँ पे छोड़ दो ट्रेड को। सर ऐसा कोई इंडिकेटर नहीं बना है जो मूविंग एवरेज को ना फॉलो करता हो, ऐसा कोई इंडिकेटर है ही नहीं सर, ऐसा कोई इंडिकेटर नहीं है सर जो मूविंग एवरेज को फॉलो ना करता हो, ऐसा कोई इंडिकेटर है ही नहीं जिसके अंदर मूविंग एवरेज का समावेश ना हो। समझे आप?
जी सर।
बिना मूविंग एवरेज के कोई इंडिकेटर बन ही नहीं सकता। उसी की सेटिंग को आगे पीछे किया जाता है, तब जाके ये क्या आपका बोलते हैं मूविंग एवरेज बन, वो कोई इंडिकेटर बनता है, है ना साहब?
जी सर।
तो इस बात को भी समझिए सर, जानने के लिए बहुत कुछ है। अब आप सोच लो, अगर आप पांच की मूविंग एवरेज को फॉलो करना शुरू कर दिए, तीस मिनट के चार्ट को अंधाधुंध फॉलो कर रहे हो सर, आप कहीं पर भी लॉस नहीं हो। पांच के ऊपर आया, देखिए पांच के ऊपर आया, देख लो आप, यहां पर पांच के नीचे आया, <clears throat> इसको हटाओ थोड़ा सा किनारे, यहां पर आप देखो पांच के नीचे आया, प्रॉफिट नहीं हुआ लेकिन लॉस भी नहीं हुआ, आप देख रहे हो ना। आप यहां पे देखो साहब, ये, ये, ये वाला ट्रेड देखो, पांच के ऊपर आया, खत्म है मामला। आप ये वाला ट्रेड देखो सर, पांच के ऊपर आया, तीस मिनट का चार्ट है सर ये, पांच के ऊपर आया, खत्म है मामला। आप ये देखो सर, ये सब आप देखो सर, ये सब आपको देखने वाली चीजें हैं। कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है। मानता हूं कि पैसा इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ है, मानता हूं, मेरी जितनी मेरी इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ है उतनी ही आपकी इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ है, मानता हूं, बट इमोशंस पे कंट्रोल करना है सर। मेरा काम आपको कॉल या पुट नहीं देना है सर। मैं हमेशा बोलता हूं, मेरा काम आपको इस विधा में, इस विद्या में, इस स्टडी में आपको वन स्टेप अहेड ले आना है।
एज सिंपल एज दैट आपको वन स्टेप अहेड मुझे दिखाना है बस कि हाँ राकेश जी हैं, हाँ लोकेश जी हैं, हाँ मनीष जी हैं, अमित जी हैं, मुझे सबको साथ लेके चलना है, क्योंकि जब तक मैं सबको साथ नहीं लूँगा तब तक मैं भी नहीं हूँ। मैं सब किससे हूँ सर? मेरा भी वजूद तो आप ही से है, नहीं तो मैं भी कोने में बैठ के ट्रेडिंग करता हूँ। क्या मतलब? आपको इतनी अच्छी अच्छी चीजें दे के रखी हैं, आप उनका यूज करो। खाली टाइम में बैठे हो सैटरडे संडे में, थोड़ा सा देखिए क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। अरे नहीं भैया, लैपटॉप पे देखना, मोबाइल पे बैठ के देखो, मोबाइल पे तो हर जगह एसेसिबिलिटी है। बट ये आपको समझना पड़ेगा कि कौन सी चीज, देखिए आदमी का, अब मान लो राकेश जी कहते हैं यार लोकेश जी बड़े गुस्सैल आदमी हैं, बात बात पे गुस्सा कर देते हैं। इसका मतलब क्या कि राकेश जी ने लोकेश जी के बिहेवियर को एनालाइज किया है, तभी वो बोल रहे हैं। तो आप जिस सेटअप पे काम कर रहे हो उसके बिहेवियर को आपको मित्र एनालाइज करना पड़ेगा। बिना एनालाइज किए मामला आपका मजा नहीं आएगा। समझे आप लोग? समझ आई बात? इसीलिए मैं टेलीग्राम जो हमारे पब्लिक चैनल से लोग हैं उनको भी मैं यही बोलना चाहता हूँ कि बिहेवियर एनालाइजेशन stock market में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है मेरे मित्र। बिहेवियर को एनालाइज करना stock market में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये जानकारी एक ऐसी है, भले मैं ये मैं क्लासेस में बता रहा हूँ, लेकिन ये जानकारी सब तक जानी चाहिए। जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए बताइए, बोलिए।
ठीक बात है।
ये जानकारी सब तक जानी चाहिए और मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ देने के लिए, क्योंकि ये नॉर्मल बिहेवियर है, ये एक तरीके से सामान्य ज्ञान है। गलत बोलना लोकेश जी बताइए,
बिल्कुल ठीक बात है सर ये।
ये सामान्य ज्ञान है सर। मैं यहाँ आपको बैठ के स्पेशली बता रहा हूँ, लेकिन वीडियो के माध्यम से मैं उन लोगों को ही बताना चाहता हूँ जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। ये एक सामान्य ज्ञान है। मुझे क्या जरूरत है सर कि लोगों को मैं ऑनलाइन बुलाऊं, फिर उनको मैं स्टोन एज के बारे में बताऊँ और उनको तीन ऑप्शन दूँ? मुझे नहीं ना जरूरत है। अरे मेरी टीम प्रॉफिट काट रही है उसमें बैठ के।
और एक और सबसे बड़ी बात है सर ये, कुछ टाइम के बाद में जब सब सीख जाएँगे ना सर यहाँ, तब इसकी इम्पोर्टेंस का पता चलेगा कि ये कितनी छोटी बात थी लेकिन गहरी बात थी।
हाँ सर, वही मैं कह रहा हूँ ना। अब आपका बच्चा रो रहा है, आपको नहीं पता है वो क्यों रो रहा है।
लेकिन एक माँ को पता होता है।
माँ को पता है क्यों रो रहा है।
अब इसका बेस्ट एग्जांपल है सर, जो लोग डॉग रखते हैं ना, पेट रखते हैं, तो सामने से कोई आदमी आता है, उसको उसके बिहेवियर का कुछ नहीं पता कि वो भौंक रहा है तो वो क्या कहना चाहता है, लेकिन उसके ओनर को पता होता है कि उसके भौंकने के तरीके में भी एक अलग।
हाँ। हाँ। वो क्या बोल रहा है,
हाँ,
उसने उसके बिहेवियर को एनालाइज करके रखा है कि मेरा डॉगी क्यों भौंक रहा है।
हाँ।
तो सर बिहेवियरल नॉलेज आपको होना बहुत जरूरी है stock market में। बिहेवियरल नॉलेज, धैर्य, साइकोलॉजी, आपका ब्रेन सेटअप, ये तीन चार चीजों का जो आ, मिक्सर है ना, वो आपके अंदर होना चाहिए मिक्सर, ये समझे साहब? तो इन सब चीजों को फॉलो कीजिए, इन सब चीजों को देखिए। सही बता रहा हूं मेरे मित्र, अगर तीस की तीस मिनट के चार्ट पे पांच की मूविंग एवरेज को अंधा फॉलो करना शुरू कर दीजिए। शुरू में मैंने बोलिंजर बैंड को बताया, उसको अंधा फॉलो करना शुरू कर दीजिए, आपको किसी भी चीज की जरूरत ही नहीं है जिंदगी में। सही मैं बता रहा हूं, आपको मित्र किसी भी चीज की जरूरत नहीं है जिंदगी में, बट समझना पड़ेगा सर, टाइम देना पड़ेगा। और जो लोग आप लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, अगल बगल आस पास जो आप लोगों के साथ ट्रेडिंग करते हैं, उनको भी जोड़िए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जोड़िए भी उन, उनको भी, क्योंकि फ्री में इतनी सारी चीजें दे रहा हूं सर, या फ्री में इतनी सारी चीजें यूट्यूब पे पड़ी हैं, लोग फ्री की चीजों का महत्व समझते ही नहीं है। परम पूज्य गुरु जी ने इतनी सारी चीजें फ्री में देके रखी हैं, लोग समझते ही नहीं है। जब तक समझेंगे नहीं, जब तक क्वेश्चन नहीं होगा, तब तक कुछ नहीं होने वाला सर। तो प्लीज चीजों को समझिए, सीखिए, अपने ऊपर काम कीजिए, बिना किए नहीं होने वाला है, करने से होगा। बाबा रामदेव जी बोलते हैं कि करने से ही होगा सर, बिना किए कुछ भी नहीं होने वाला है। सीखिए, समझते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।